कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए आयुष दर्पण डिजिटल को और करें अपनी क्लिनिकल ए आयुर्वेद सीखने का का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ.
नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैः वन्दितपादपद्मं लोके जरारु भयमृत्युनाशं दातारमीशं विविधौषधीनां शङ्खं चक्रं जलौकां दधतं मृद्घटं चारुतोर्भिश्चतुर्भिः सूक्ष्मस्वच्छादिरुद्यं शुकपरिविलसन् मौलिमम्भोजनेत्रं कालाम्बोदोज्ज्वलाङ्गं कटितटविलसत् चारुपीताम्बराढ्यं वन्दे धन्वन्तरिं तं निखिलगदमिव प्रौढदावाग्निनीलम्।
प्रणाम सभी लोग को, मैं वैद्य अरविंद पाठक आप सभी लोग का स्वागत करता हूँ। आइए आज हम लोग क्लिनिकल संभाषा शुरू करते हैं। आप सबके सब भारत के सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक लोग हैं, सभी को मैं प्रणाम करता हूँ। यहाँ पर मैं कुछ लोगों को होस्ट बना देता हूँ और आप लोग कोई केस टेकिंग कराना चाहते हैं तो यहाँ पे करा सकते हैं, या कोई केस सक्सेस स्टोरीज बताना चाहते हैं तो वो भी बता सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म आप सभी का है। और एक मिनट मैं यहाँ पे अनम्यूट करने का ऑप्शन देता हूँ।
देखिए अनम्यूट कर पा रहे हैं कि नहीं आप लोग देखिए, और मैं जो बताता हूँ। हाँ, महेंद्र सर अनम्यूट कर पा रहे हैं?
हाँ सर।
हाँ, आज सुबह का सेशन नहीं हो पाया, मैं कब से ट्राई कर रहा था, नेटवर्क ही नहीं आ रहा था, बहुत स्लो आ रहा था, मोबाइल भी बहुत मुश्किल से चल रहा था, हो ही नहीं पा रहा था। चलिए, अभी हम लोग ना मलेरिया पे बात करते हैं। मलेरिया बीमारी जो है ये मच्छर काटने से होती है, एक तरह का, एक मिनट रुकिए। ये जहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है, पानी इकट्ठा होता है, जहाँ पे मलेरिया के पैरासाइट जो मच्छर में रहते हैं उसके वजह से मलेरिया होता है। मलेरिया के पैरासाइट्स जो हैं वो रेड ब्लड सेल में चले जाते हैं। और मलेरिया में सिम्टम क्या आते हैं, तो हाई फीवर होता है, ठंडी बज के बुखार आता है, फ्लू लाइक सिम्टम होते हैं, एनीमिया होता है, कभी कभी तो कोमा में जाते हैं मलेरिया अगर ज्यादा बढ़ गया तो, या डेथ भी हो सकती है। आजकल लेकिन मलेरिया से ज्यादा डेंगू और चिकनगुनिया जो मच्छर काटने से होता है उसका डर ज्यादा बढ़ रहा है, क्योंकि प्लेटलेट काउंट कम हो जाते हैं तो फिर बहुत ज्यादा, और मलेरिया डेंगू और चिकनगुनिया के बाद ना जॉइंट पेन बहुत ज्यादा होने लगता है। मलेरिया जो है ये एंटीवायरल मेडिसिन देने से ठीक हो जाता है। मलेरिया जो रहता है वो एक पैरासाइट से होता है जो ट्रांसमिट होता है एक ह्यूमन से, जब मच्छर काट के, मच्छर काटता है तो वो दूसरे में जब जाता है तो ऐसे एनोफिलिस मॉस्किटो रहते हैं, अलग तरह अलग टाइप के मॉस्किटो रहते हैं, उनकी वजह से मलेरिया होता है। डेंगू के मच्छर अलग होते हैं, चिकनगुनिया के अलग रहते हैं, मलेरिया के अलग रहते हैं। ह्यूमंस में देखा जाए तो पैरासाइट स्पोरोजोइट्स रहते हैं, वो लीवर में ट्रैवल करते हैं, बढ़ते हैं, अलग फॉर्म में आते हैं, मेरोजोइट्स बन जाते हैं, फिर वो ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं, वो रेड ब्लड सेल को इन्फेक्ट करते हैं, फिर मल्टीप्लाई होते हैं रेड ब्लड सेल में, और फिर वो 48 टू 70 आवर्स में, 72 आवर्स में रप्चर होते हैं। उसके वजह से फिर वो और आरबीसीज को इफेक्ट करते हैं, इन्फेक्ट करते हैं। तो इसमें 10 से 10 दिन से 4 हफ्ते तक इन्फेक्शन होता है। तो ये कभी कभी 8 दिन में भी इन्फेक्शन हो जाता है, कभी कभी एक साल के बाद इन्फेक्शन पता चलता है। 48 to 48 to 72 hours में इसका साइकिल होता है, सिम्टम्स आ जाते हैं। तो इसमें बहुत ज्यादा मैरोजोइट्स जो ब्लड स्ट्रीम में होते हैं उसमें वो पता चलते हैं, और एनीमिया होता है, खून की कमी होती है। आरबीसीज जो इन्फेक्टेड हैं वो डिस्ट्रॉय होते हैं, उनका डिस्ट्रक्शन होता है। फ्री हीमोग्लोबिन रिलीज होता है सर्कुलेशन में जब रेड ब्लड सेल रप्चर होते हैं। तो तो ये मलेरिया कभी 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 माता से बच्चों को भी आता है, जो गर्भावस्था में बच्चा है उसको भी हो जाता है, या फिर ब्लड ट्रांसफ्यूजन से इन्फेक्टेड ब्लड अगर दूसरे को दे दिया मलेरिया वाला तो उससे भी हो सकता है।
मॉस्किटो में ये टेम्परेचर क्लाइमेट से ये मलेरिया मच्छर के थ्रू आता है और ये विंटर के बाद, ठंडियों के बाद ये चले जाते हैं पैरासाइट। जो मॉस्किटो ज्यादा रहते हैं वो इंसेक्टिसाइड से रेजिस्टेंट रहते हैं मच्छर। उन पे आप कुछ भी, पहले डीडीटी नाम का जो पाउडर होता था वो छिड़काव होता था, मलेरिया के मच्छर मर जाते थे। अभी वो रेजिस्टेंस हो गए, स्ट्रांग हो गए उनकी प्रजाति। कुदरत जो है अच्छी चीजें भी लाती है तो बुरी बैड चीजें भी लाती है। हमारे जमदग्नि सर ये बोलते हैं कि भगवान जो है वो अच्छे भी हैं, अच्छे में भी पूर्ण है और बुराई में भी पूर्ण है। तो हम जब बोलते हैं ना कि आ, म- जो इस्लामिक कंट्रीज में इतना ये हो रहा है, मतलब वो काट देते हैं, तो भगवान उसमें भी पूर्ण है, हंड्रेड परसेंट है। ऐसे हमारी जो प्रकृति है, नेचर है, वह भी बैलेंस करने के लिए जितना अच्छा है प्रकृति उतना बुरा भी है, और बुराई में भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है वो। तो ऐसे ही मलेरिया के जो मच्छर है ना, उन पे आप कितना भी छिड़काव करिए वो रेजिस्टेंस बना के बीमार डालेंगे लोगों को। इस दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिसको अ, मतलब बुखार नहीं आता है, सर्दी जुकाम नहीं आता है। हाँ, हम उसको अपने शरीर को कैसे हम निरोगी बनाए उसके लिए पथ्या पथ्य करना पड़ता है, दिनचर्या ऋतुचर्या ये सब पालन करते हैं, अग्नि को अच्छा करते हैं। लेकिन इस दुनिया में जिसने भी जन्म लिया है वो बीमार जरूर पड़ेगा। कोई भी ऐसा इंसान नहीं आता जो लोहे का बना है, अमृत ले लिया तो उसको कभी बीमारी नहीं होगा, उसकी डेथ नहीं होगी, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। न भूतो न भविष्यति। तो ये रेजिस्टेंस हो गए पूरा। अ, तो अ, और एंटीबायोटिक्स भी अ, पहले पेनिसिलिन वगैरह फर्स्ट जनरेशन एंटीबायोटिक्स बनाया गया, तो वो फेल होने लगा तो सेकंड जनरेशन एंटीबायोटिक्स बनाया गया, वो फेल हो गया तो थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक्स बनाया गया, वो फेल हो गया तो फोर्थ जनरेशन एंटीबायोटिक, उसके बाद में फिफ्थ जनरेशन का बना ही नहीं है। तो अम, जो दुबई या मिडिल ईस्ट में कंट्रीज है या अमेरिका सिंगापुर है, वहाँ पे सेकंड या थर्ड जनरेशन से ही काम चला लेते हैं डॉक्टर लोग। लेकिन इंडिया जैसे कंट्री में जहाँ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पे डॉक्टर लोग पैसा कमाने के लिए फोर्थ जनरेशन का दे रहे हैं। तो अभी कैसा है कि अगर इससे भी रेजिस्टेंट हो गए सब माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो उसके बाद क्या करेंगे? तो फिर कोई इलाज ही नहीं होगा, वो सुपर बग बन जाएँगे सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, फिर उनको कोई भी हरा नहीं सकता है। तो इसका सोल्यूशन केवल और केवल आयुर्वेद है कि हम आयुर्वेद से अपने बॉडी को इतना स्ट्रांग बना दे कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक हो, वो तो अटैक करेंगे, उनका तो काम है, वो नुकसान पहुँचाने का काम करेंगे, लेकिन हमारा बॉडी इतना मजबूत हो जाए रसायन से, स्वर्ण कल्पों से, कि उनके अटैक को हम प्रतिकार कर सके, हम जल्दी से बीमारी से निकल पाए। तो और बॉडी चाहती है जल्दी निकलना, लेकिन उसको मेडिसिन का सपोर्ट चाहिए, हर्बल मेडिसिन का सपोर्ट चाहिए विदाउट साइड इफेक्ट, कि वो जल्दी से रिकवर हो जाए।
तो अभी एंटीबायोटिक्स का भी अगर रेजिस्टेंट हो रहा है, और आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो है ना, डॉक्टर्स लोग इतने सारे एंटीबायोटिक खिला देते हैं, इतना ज्यादा, तो वो बॉडी जो है वो रेजिस्टेंस हो जाती है। तो जो अच्छे डॉक्टर होते हैं एलोपैथी के, वो लोग ज्यादातर एंटीबायोटिक्स नहीं देते हैं, वो एक दो ही देंगे फिर बस दवाई बंद कर देंगे। लेकिन जो मतलब पैसा कमाने के लिए जो कमर्शियल डॉक्टर होते हैं, वो लोग क्या करेंगे, इतना एंटीबायोटिक देते हैं, इतना एंटीबायोटिक, जिंदगी भर एंटीबायोटिक खिला के रखते हैं, तो बॉडी ना रेजिस्टेंट हो जाता है। फिर एक समय ऐसा आता है कि कोई एंटीबायोटिक काम नहीं करता है और पेशेंट है कोई भी इन्फेक्शन हो गया उससे मर जाता है, सेप्टिसीमिया होता है मर जाता है। और आप लोगों ने देखा होगा कि जब बड़े बड़े बीमारियां होती हैं तो वो एंटीबायोटिक्स का टेस्ट किया जाता है, ब्लड लेके, और कौन से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट है, कौन सा एंटीबायोटिक काम करेंगी, इसका एक पूरा स्टडी होता है। ये आप लोगों ने पढ़ा होगा, ऐसा होता है। तो अ, अभी क्या है कि मच्छर जो है वो भी बहुत पावरफुल हो गए, रेजिस्टेंट हो गए हैं, उनको कोई सादी दवाई काम नहीं करती है। तो अ, और फिर उससे ना इन्फेक्शन को कंट्रोल करने में मुश्किल होती है, और स्प्रेड हो रहा है डिजीज उसको कंट्रोल करने में मुश्किल होती है। फैल्सीपेरम मलेरिया जो रहता है, ये एक चार टाइप का मलेरिया में एक रहता है, उससे ज्यादा आरबीसी पे इफेक्ट होता है और ये सीरियस कंडीशन हो जाती है और ये मृत्यु तक लेके जाती है। मलेरिया में क्या होता है कि अनीमिया होता है, मतलब खून की कमी होती है, ठंडी बच के आता है, राइगर्स या चिल ऐसे होता है, शीतपूर्वक ज्वर होता है, और इसको कीटक दंश जन्य ज्वर, कीड़े ने काटा मतलब मच्छर ने काटा, ऐसा समझना चाहिए। कोमा आता है, कन्वर्जन्स आते हैं, फीवर रहता है, हेडेक रहता है, जॉन्डिस होता है, मसल पेन होता है, नौशिया होता है, और खून का स्टूल होगा, स्टूल्स ब्लडी स्टूल्स होगा, स्वेटिंग होगा, वॉमिटिंग होगा। तो फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं तो अगर लीवर एनलार्ज हो गया है, एनलार्ज स्प्लीन हो गया है, तो मलेरिया का ब्लड स्मीयर लेके छह से बारह घंटे में डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है। तो उसमें सीबीसी कराते हैं, कंप्लीट ब्लड काउंट कराते हैं, मलेरिया एंटीबायोटिक टेस्ट कराते हैं, पेरिफेरल स्मीयर स्टडी कराते हैं, पीसीआर कराते हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और क्यूबीसी कराते हैं। क्यूबीसी एक नया टेस्ट का मेथड है, जैसे मलेरिया का पैरासाइट जो पेरिफेरल ब्लड में है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए करते हैं, और ये फास्ट है, इजी है और बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। ट्रेडिशनल थिक स्मीयर एग्जामिनेशन से फास्ट होता है, जिसको क्यूबीसी कहते हैं। अगर वो एक मिनट में या हमें कुछ मिनट में ही नेगेटिव टेस्ट समझ आ जाता है क्यूबीसी करने से। क्यूबीसी टेस्ट जो रहता है वो आजकल बहुत ज्यादा किया जाता है। और दूसरा क्या है कि क्यूबीसी टेक्निक टेक्निक का प्रयोग करके भी कौन सा स्पीशीज है उसका आइडेंटिफिकेशन और क्वांटिफिकेशन, कि पैरासिटीमिया हुआ है, पैरासाइट का इन्फेक्शन हुआ है, तो वो किस क्वालिटी का है, किस टाइप का है, वो थोड़ा मुश्किल होता है क्यूबीसी से, बाकी टेस्ट से हमें पता चलता है।
अब इसके कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं मलेरिया के, तो हेमोलाइटिक एनीमिया हो सकता है, मतलब आरबीसी डिस्ट्रक्शन से खून की कमी, लीवर फेलियर या किडनी फेलियर भी हो सकता है, मेनिंजाइटिस हो सकता है, ब्रेन में इन्फेक्शन गया तो, रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है अगर लंग्स में बहुत फ्लूइड भर गया, पल्मोनरी इडिमा हो सकता है, और रप्चर ऑफ स्प्लिन जिससे मैसिव इंटरनल ब्लीडिंग हिमरेज हो सकता है, अगर इतना ज्यादा स्प्लिन पे अगर इतना प्रेशर पड़ेगा तो। तो ये हमें मलेरिया को ऐसे आसान नहीं समझना चाहिए, ये भी मुश्किल है। और आयुर्वेद में तो चिकित्सा बहुत अच्छा है, हम लोग अगत द्रव्य देते हैं, चंपकादि अगत देते हैं, त्रिभुवन कीर्ति रस, बेल दुर्वा तुलसी के स्वरस के साथ देते हैं। इसी तरह से संदिग्ध सन्निपात का क्वाथ देते हैं, त्रिभुवन कीर्ति दे सकते हैं, महासुदर्शन क्वाथ या फिर अमृतारिष्ट, महाज्वरांकुश रस, सुदर्शन घनवटी, और ऐसे जो बोलते हैं लंघनम स्वेदनम कालो या वागोस्तिक्त को रसा, कोई भी ज्वर हो उसमें तरुण ज्वर में पहले लंघन कराना है, कुछ भी खाने को नहीं देना है। अगर अग्नि प्रदीप्त हो गया, भूख लगने लगा तो सब चीज ठीक होता है। और ज्वर आगंतुज कारण से हो या निज ज्वर हो, दोषों के प्रकोप से हो या आगंतुज कारणों से हो, मतलब कीड़े ने काटा, अभिचारज, अभिसंगज, अभिशापज, ये जो बोला गया है ना, आगंतुज कारण से भी हो, तो उसमें लंघन कराना ही सबसे श्रेष्ठ होता है। लंघनम रसजानाम विकाराणाम लंघनम परम औषधम, ऐसे जो बोलते हैं, तो लंघन कराना चाहिए। जब तक भूख नहीं लग रही है बिल्कुल खाने को नहीं देना है। और अगर देने का ही है, प्यास लग रही है, तो षडंग पानीय या शुंठी सिद्ध जल या मूंग दाल का पानी या मंड देना है। जैसे जैसे, और या फिर शुंठी त्रिकटु वगैरह डाल के, अगर इन सबसे तकलीफ हो रही है तो इसमें हम तिक्त रसात्मक द्रव्य देते हैं, जैसे चिरायता का क्वाथ दे सकते हैं या षडंग पानीय दे सकते हैं। तो लंघन होगा, फिर स्वेदन देते हैं। बाह्य स्वेदन के बहुत सारे मेथड है, तेरह प्रकार के स्वेदन है, या इंटरनल जो हम दवाइयां देते हैं, तो जैसे कि वत्सनाभ के कल्प है, त्रिभुवन कीर्ति ज्वरांकुश, इसमें वत्सनाभ है, तो ये अपने स्वेट ग्लैंड्स को जागृत करके पसीना लाते हैं, इससे बुखार उतर जाता है। शीत पूर्वक ज्वर में तो त्रिभुवन कीर्ति वात कफ ज्वर में सबसे अच्छा रहता है, ज्वरांकुश रस भी बहुत अच्छा रहता है। और और भी देखा जाए तो आनंद भैरव रस, महामृत्युंजय रस, ये जो है ये हायर क्लास का है। इससे भी और ज्यादा अगर है तो हिमगर पुट्टली रस, कस्तूरी भैरव रस, फिर सर्व ज्वर हर लौह, ये बहुत सारे अच्छी अच्छी दवाइयां हैं, मतलब बहुत सारी आयुर्वेद में दवाइयां हैं, रसकल्प बहुत सारे हैं, तो उनका प्रयोग युक्ति पूर्वक करते हैं। आम पाचक वटी, लहसुनादि वटी और लवण भास्कर चूर्ण, ये सब देते हैं। तो लंघन स्वेदन कुछ काल जाने देना है, फिर उसके बाद में यवागु तिक्त रस, ये ऐसे मेथड है, ये करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। और मलेरिया पे काम करना है, कीटक दंश जन्य अगर कंफर्म हो गया है तो हम लोग चंपकादि अगत देते हैं या दशांग अगत देते हैं, तो वह ठीक कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देता है, बॉडी का प्रतिकार शक्ति बढ़ता है। और जो सिम्टम्स हैं जैसे नौशिया हो रहा है, तो नौशिया रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मयूर पिच्छा मशी देंगे, त्रिफला मशी देंगे, अगर वॉमिटिंग हो रहा है तो छर्दिग्न गण के द्रव्य जैसे इलायची का पाउडर देंगे मिश्री के साथ, या फिर हम लोग जो खील होता है जिसको हम लोग लाहिया बोलते हैं मराठी में, वह हम पीस के पाउडर बना के और उसको खाने के लिए देंगे भूख लगने पे, अग्नि को अच्छा होने के बाद। या फिर मतलब छर्दिग्न गण के द्रव्य, हेडेक है तो आ, पहले तो लंघन देंगे, उसके बाद भी हेडेक हो रहा है तो शिराशुलादि वज्ररस पथ्यादि क्वाथ गोदंती भस्म ये सब देंगे। जैसा सिम्टम होता है ना, खून की कमी है तो हम लोग अग्नि बढ़ा के दीपन पाचन करके थोड़ा मृदु विरेचन करा के फिर दाढ़ी मधि घृत वगैरह दे के लौह कल्प देंगे, जैसे ताप्य लौह, नवायस लौह, सप्तामृत लौह, इनसे एच बी अच्छा हो जाता है। ठंडी बच के आ रहा है तो हम लोग उसको शीत पूर्वक ज्वर या वात कफज ज्वर की चिकित्सा देंगे, उसके काढ़े जो बताएँ वो देंगे तो पेशेंट हमारा रिकवर हो जाता है। अब आप लोग कुछ बताइए, हम लोग ऐसे मॉडर्न की भी डिजीज जो है उस पर बात करेंगे। हाँ महेंद्र सर बताइए सर।
सर एक लेडीज है, उसकी उम्र करीबन ट्वेंटी एट है और उसकी बच्चा नहीं हो रहे हैं, तो उसके चक्कर में इनफर्टिलिटी का है, तो उसके और उसने वहाँ चेक कराया, तो चेक कराने पर उसकी एक ट्यूब तो जो के गल गई, तो वो तो उन्होंने ऑपरेशन करके निकाल दी और एक ट्यूब ओपन हो गई।
हम्म।
और अभी फिर उसको करीबन छह महीने हो गए, तो उसका जो ये कहा है कि जो अंडाणु है वो निकल के और वो फटता नहीं है, उसके चक्कर में वो दिक्कत हो रही है। और एक उसके लक्षण ये भी था साथ में कि उसके जो पीरियड हैं वो पूरे टाइम नहीं आ रहे, मतलब दो दिन आके और बंद हो जाते हैं। फिर एक हल्का सा हल्का सा पेन भी बता रही थी। और उसका जो लक्षण मुख्य था, जो खाने पीने में एक तो दिन में सोना था उसका, और तनाव में भी, तनाव के लिए फिर मैंने उसको दीपन पाचन दे के और मैं, मैं बला तेल जो आपका क्षीर वाला तेल है एक सौ का वाला, उसको उसको देने की सोच रहा हूँ। अब इसमें अपन अंडाणु के लिए क्या कर सकते हैं सर?
इसमें अगर एग रप्चर होके नहीं आ रहा है फेलोपियन ट्यूब में तो हम लोग अदरक स्वरस का नस से देते हैं। दूसरा हम ग्रंथिरज फॉर्मूला देते हैं जिससे एंडोमेट्रियम लाइनिंग अच्छी होती है, तो पाटा इंद्रव त्रिकटु देते हैं, या भारंगी मूल और नागकेशर चूर्ण साथ में ग्रंथिरज फॉर्मूला के साथ पे, तो वो एंडोमेट्रियम लाइनिंग अच्छी हो जाएगी। दूसरा ट्यूबल ब्लॉक है तो उसका कारण दो हो सकता है, या तो ट्यूबरकुलोसिस का हिस्ट्री होगा या कफज संप्राप्ति होगा, तो वो आपको हिस्ट्री निकालना, टीबी का इतिहास है क्या वो देखना पड़ेगा।
उन्होंने टीबी का इतिहास बताया था, वो गल गई, वो तो निकाल दे उन्होंने एक ट्यूब, तो एक ट्यूब ओपन हो गई है, वो वो अब उसी से चांस है।
तो फिर उत्तर बस्ती देंगे तो उसमें क्षीरबला तेल या शतावरी घृत का उत्तर बस्ती मेंसेस आने के पांच दिन तक देते हैं, वन एम एल से देते हैं, उससे जल्दी फायदा होगा। दूसरा बात है कि गर्भाशय को पोषण देना है हमें, तो क्षेत्राम्बु बीजानम के हिसाब से शोधन करा दीजिए, वमन विरेचन, दीपन पाचन अनुलोमन कराइए, ग्रहणी को ठीक करिए जिससे रस रक्त का संचरण अच्छे से हो। नस्य तो आप दे ही रहे हैं, लेकिन अदरक स्वरस का नस्य और ओवल्यूशन होने के लिए हम लोग लहसुनादि वटी देते हैं, ओवल्यूशन होता है, या चित्रकादि वटी कुछ दिन तक ही देते हैं जब ओवल्यूशन का पीरियड होता है, जैसे नाइन से फोर्टीन डेज उसके बीच में ही देना है चित्रकादि वटी, अच्छा हो जाएगा। और दूसरा गर्भाशय को बल देना है तो हम लोग पुष्प धनवारस सबसे अच्छा रहता है, पुष्प धनवारस, फल घृत अच्छा रहता है, गर्भ चिंतामणि रस, गर्भ वल्लभ रस, और शुक्र धातु को भी अच्छा करना है स्त्री के शरीर में, तो शुक्र वल्लभ रस, सिद्ध मकर ध्वज, स्वर्ण मालिनी वसंत, अ, अभ्रक भस्म, ये सब देते हैं तो अच्छा हो जाता है, हो जाएगा।
ठीक सर, एक बार मैं उसको करके देखता हूँ, नहीं तो फिर आप आपसे कांटेक्ट कराऊँगा मैं उसका।
हाँ, और शतपुष्पादि तेल का बस्ती, शतपुष्पादि तेल का बस्ती दीजिए, मैं गारंटी देता हूँ उसको ओवल्यूशन अच्छे से होगा, मेंसेस रेगुलर हो जाएँगे, इतना अच्छा रिजल्ट आता है।
तत्पुष्पादि उत्तर बस्ती या मात्रा बस्ती?
नॉर्मल मात्रा बस्ती, वो भी एक सौ एक आवर्ती का ही चाहिए सर, अगर फास्ट रिजल्ट चाहिए। नहीं तो मैंने देखा है वंध्यत्व के लोग बीस बीस साल तक दवाई देते हैं और जब तक उसका मेनोपॉज भी हो जाता है कोई फायदा नहीं होता ट्रीटमेंट का। एक सौ एक आवर्ती का शत पुष्पादि तेल का दीजिए, मैं आपको दे दूँगा, आप करके देखिए सर, फास्ट रिजल्ट आएगा।
नहीं है। उस केस को मैं आपको ही आपको ही मैं हैंड ओवर कर देता हूँ, मैं उसको कल बात करके और मैं आपसे उसका कांटेक्ट करवा देता हूँ फिर।
एक एक मेरे पास एक पेशेंट थी जो बैंक में थी, अ, उड़ीसा की थी मैडम। तो हस्बैंड वाइफ दोनों बैंक में थे, तो वो कंसीव नहीं कर पा रहे थे और उन्होंने वहाँ छत्तीसगढ़ में रायपुर में भिलाई में बहुत आयुर्वेदिक डॉक्टर लोगों से इलाज कराया, पंचकर्म कराया, सब कुछ कराया। तो किसी ने सहचरादि तेल का दिया, किसी ने एचसीजी का इंजेक्शन दिया रप्चर होने के लिए, हार्मोन को अच्छा करके ओवल्यूशन अच्छा करने के लिए, फॉलिकुलर स्टडी करा के, तब भी नहीं हो रहा था सर। फिर आईयूआई कराया, आईवीएफ कराया, तब भी नहीं हो रहा था, कंसीव ही नहीं कर पा रही थी। अब और आईवीएफ करा के भी वो इम्प्लांट नहीं हो पा रहा था। तो फिर उन्होंने मेरे को कांटेक्ट किया मेरा वीडियो देख के। मैंने उनको कहा कि मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करता हूँ, बाकी ऊपर वाला भगवान। तो मैंने दूसरे महीने में ही वो शतपुष्पादि तेल का बस्ती दिया, दूसरे महीने में ही कंसीव हो गई। अभी वो तीसरा महीने का प्रेगनेंसी चल रहा है। इतना अच्छा फायदा हुआ।
वो सर हमारे स्टाफ का है, क्यों पहले मैं वहाँ डीडी था, वो उस स्टाफ में ही है, वो बाबू है और उसकी उसकी मिसेज है वो।
हाँ,
तो मैं कल बात करके उसको आपसे बात करा देता हूँ, फिर आप ही उसको टैकल कर लेना उसका।
मैं तो दवाई भेजूँगा, करना तो आपको ही है ना सर।
हाँ मैं कर मैं कर दूँगा, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है वो तो अ, उत्तरवर्ती या मातृवर्ती जो भी करना है कोई दिक्कत नहीं है उसमें, तो मेरे पास एक लेडीज है उससे करवा दूँगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ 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 सर करवा दीजिए, अच्छा हो जाएगा, पुण्य मिलेगा।
अब वैसे वो तो केस अपना ही है, वो उसने पहले कहीं कराया था, पहले मुझसे कांटेक्ट नहीं किया और अब ये उसने आ, आज कांटेक्ट किया तो फिर मैंने कि ये तो इतनी इतने टाइम से उसके फेलोपियन ट्यूब का मैंने बताया था, जो अपन बताते हैं ना, आपने बताया था एक बार कि उसको जिधर की ट्यूब बंद है उसमें कान में वो लगा लो।
हाँ हाँ, कॉटन, कॉटन अपोजिट साइड में।
हाँ तो मैंने बताया उसको,
हाँ वो सब ठीक है सर।
लेकिन वो अनाज भी नहीं बंद हो रहा है तो उसका दिक्कत तो वहां हो रही है, तो उसके बिना तो होगा ही कैसे। और एक उसका एक एक और बताया था, वो थायराइड का भी आ रहा है, टीएसएच बढ़ा हुआ आ रहा है।
वो सब ठीक हो जाए सर, नस्य देंगे ना, शतपुष्पादि तेल का नस्य दीजिए। एक ही मेडिसिन दीजिए जो नस्य में भी काम है, बस्ती में भी, उत्तर बस्ती में। शतपुष्पादि तेल का दीजिए। हाइपोथैलेमिक ओवेरियन एक्सिस जो है, pituitary hypothalamic ovarian axis, thyroid का, उस सब ठीक ही हो जाएगा सर। एचपीओ एक्सिस पूरा ठीक हो जाता है। शतपुष्पादि तेल मल्टीपल काम करता है सर। थायराइड अगर इम्बैलेंस है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, वो हो जाएगा ठीक, सब ठीक हो जाएगा।
ठीक है सर, मैं कल आपसे कांटेक्ट करवाता हूँ उनका, और फिर मैं आप दवाई अपने हिसाब से और सोच के पूरी रिपोर्ट देख के और अपने हिसाब से फिर आप बताओ।
रिपोर्ट भेजिए सर, फिर मैं बताता हूँ।
ठीक
मैं चाहता हूँ कि सर आप ये केस सॉल्व कर दीजिए, बहुत मजा आएगा।
सर, मैं तो यूं कर रहा हूँ, आप यदि करोगे मैं वो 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 भी वो आपको आपको मिलेगा, साथ में मुझे भी मिलेगा उसका कुछ पुण्य
हाँ पुण्य मिलेगा, लेकिन और वो तो है, लेकिन वो सीखने के लिए भी तो मिलेगा, और एज जा रही है सर। अ,
सीखने के लिए मिलेगा, पेशेंट भी बढ़ जाएंगे। ये इस तरह के पेशेंट बहुत हैं, लेकिन मैं इस तरह के पेशेंट ज्यादातर के, क्योंकि लेडीज का मामला होता है इसलिए बहुत कम है, मैं, मैं इनको हाथ में लेता हूँ। लेकिन अभी अपना केस है, परेशान भी बहुत है क्योंकि उसका आठ सात साल हो गई शादी को, तीस साल की उसकी उम्र हो गई आज की तारीख में, तो बढ़ती जा रही है उम्र।
हाँ वही तो। फिर क्या है, एएमएच कम हो जाएगा, फिर एएमएच कम होने के बाद फिर चांसेस कम है, फिर मेंसेस आते हैं लेकिन अनओवुलेटरी साइकिल आते हैं। एग रिजर्वायर ही कम हो गया तो क्या करेंगे हम, क्या कुछ नहीं कर सकते। सर आप करिए, मैं मैं आपको बताता हूँ आपको करना है, मैं बस बताऊंगा क्या करना है, फिर देखिए हो जाए।
ठीक है, ठीक ठीक ठीक।
जी सर, थैंक यू सर। हाँ, और अंकित अग्रवाल जी, आपको कैसा फील हो रहा है, सच सच बताइए। आपको जो फील हो रहा है, अच्छा हो रहा है, बुरा हो रहा है, नहीं फायदा हो रहा है, आप बता सकते हैं। अंकित अग्रवाल जी बताइए सर, आपको क्या फील हो रहा है?
नमस्कार सर। अभी फीलिंग तो अ, जो मैंने आपको सिम्टम्स बताए थे वही हो रहे हैं।
नहीं मुझे बताया था वो नहीं, आप पूरा प्लेटफॉर्म को बताइए कि आपका अग्नि कैसा है, आपका पेट साफ हो रहा है कि नहीं, क्या हो रहा है, एसिडिटी हो रहा है, भूख लग रहा है, क्या हो रहा है?
नहीं, अ, पेट साफ तो हो रहा है विरेचन वटी की वजह से।
जी।
और अ, वैसे भूख भी थोड़ी सी खुली है, लेकिन अ, जो पेट मैं बता रहा था बाहर लटका हुआ है वो तो वैसे ही है अभी भी।
अच्छा, तो वो सर दो दिन में नहीं ठीक होगा ना, इतने साल की बीमारी है, उसको टाइम।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। और
सिम्टोमेटिकली आप खुश है ना अभी? इतना भूख किसी डॉक्टर ने, वैद्य ने दिया था इतना भूख, इतना खुल के?
नहीं सर।
तो आप मतलब इतना तो फायदा हुआ ना, इंजन चलने लगा ना, गाड़ी चलने लगा ना, अच्छे से हो गया ना।
जी जी।
हाँ।
बस उम्मीद कर रहा हूँ थोड़ी और अ, भूख ले थोड़ा और।
अभी सर कितना दिन हुआ दवाई शुरू करके?
दो दिन।
दो दिन में इतना फायदा हुआ कि भूख लगने लगा, पेट साफ होने लगा। और क्या चाहिए? हम इतना ही कर सकते हैं सर, हमारा लिमिट इतना ही है।
जी
और फास्ट करने तो साईं बाबा कर सकते हैं या धनवंतरी वन, हम तो इतना ही कर सकते हैं सर।
बिल्कुल। जी।
जी। और सर एंजाइटी का क्या?
एंजाइटी तो अ, पहले से थोड़ी बढ़ गई है। अब मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि अग्नि बढ़ने से एंजाइटी क्यों बढ़ गई है।
कोई बात नहीं, मैंने 101 क्षीर बला आज भेज दिया है, आपको मिलेगा, नस से लीजिए। एंजाइटी ठीक हो जाएगा, मन से भी स्वस्थ, शरीर से भी स्वस्थ हो जाएँगे, एकदम ठीक।
हाँ जी। जी।
और सर मैं लास्ट डॉक्टर हूँ, मेरे बाद आपको कोई डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आप खुद स्वस्थ हो जाएँगे।
मैं भी यही आशा करता हूँ और यही उम्मीद करता हूँ। जी।
करने वाले भगवान है, हम निमित्त हैं। और आप ठीक होना चाहते हैं, मेन बात है कि आपकी आत्मा ठीक होना चाहती है, इसलिए हमारे से हो रहा है। नहीं तो अब अगर आप ही नहीं सपोर्ट करेंगे हम क्या करेंगे सर? ये बात।
नहीं नहीं बिल्कुल। मेरे को तो ठीक होना ही है, पाँच साल हो गया अब तो बहुत हो गया।
हाँ। और क्या है, बीमारी को हटाइए, अभी तो आगे लाइफ में बहुत कुछ काम करना है आपको।
जी बिल्कुल।
जी sir, thank you sir.
Thank you thank you.
हाँ, और किसी को कुछ बोलना है? गौतम सर आप कुछ बताना चाहेंगे? आपके पेशेंट में क्या हालचाल हो रहा है? अच्छा, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है बता सकते हैं। फायदा नहीं हो रहा है तो भी बता सकते हैं, फायदा हो रहा है तो भी बता सकते हैं। गौतम सर अगर सुन पा रहे हैं तो बताइए, नहीं बताना चाहते कोई बात नहीं, बाद में बताइएगा। श्वेता मैम कुछ बोलना चाहती हैं? आपका केस टेकिंग करवाना चाहती हैं क्या डॉक्टर श्वेता मैम? परभणी की मैडम केस टेकिंग कराना चाहती हैं तो करवा सकती हैं। राधा मैडम आप अपने बच्चे का केस टेकिंग कराना चाहती हैं?
Yes sir.
चलिए आप बच्चे को लाइए, ऑटिज्म का केस है। आ, हाँ चलिए, शशि तिवारी मैडम जी, वैद्य Shashi madam, MD Sanhita madam, MD Sanhita scholar madam, सुन पा रही है क्या शशि मैम?
जी सर।
अच्छा नहीं तो तनिका मैडम आप कर दीजिए प्लीज। श्वेता मैम अ, नहीं क्या नाम, राधा मैडम आप वीडियो ऑन करिए। चलिए इनका इनका केस टेकिंग करना है, बच्चे को दिखाइए मैडम।
जी सर।
गुड इवनिंग सर, प्रणाम सर।
एक मिनट सर।
हाँ
श्रेष्ठ इधर आओ।
शशि मैडम शायद खाना बना रही है।
हम्म, इधर आओ, कम बैठो, सिट,
बच्चा क्या हाइपर एक्टिव है?
इधर बैठ।
नहीं सर, लिटिल बिट, ज्यादा नहीं है हाइपर एक्टिव।
ठीक है, तनिका मैडम आप बात करिए।
हाँ जी, हाँ जी मैम। मैम गुड इवनिंग।
हाँ जी मैम, गुड इवनिंग मैम।
हाँ जी मैम, बताइए मैम।
Sit sit. Ma'am speech delay है, लिटिल बिट हाइपर है, मतलब एक जगह थोड़ा सा बैठता नहीं है, वैसे बैठ जाता है बट एक जगह जल्दी बैठता नहीं है। और इनका क्या है कि फोकस एंड कंसंट्रेशन अटेंशन कम है।
अच्छा, और ये अभी अ, शुरू से ही है?
हाँ जी। नहीं मैम, शुरू से नहीं है ये, ढाई साल या तीन साल के बाद से इनमें ये सब थोड़ा सिम्टम्स आए हैं।
पहले बिल्कुल ठीक था, एक साल दो साल तक?
जी मैम। जी मैम। जी मैम।
उसे तब फोकस भी था, अटेंशन भी था, सब कुछ था और हाइपर एक्टिव भी नहीं था।
जी मैम। जी मैम, हाँ मैम, पहले बोलने पे ही रिस्पॉन्स भी करता था, मतलब पोयम भी बोलता था सारा कुछ, वो रिस्पॉन्स भी था।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद फिर मैम रिस्पॉन्स ही नहीं, अब तो बहुत ही कम बोलता है, कभी मूड हुआ तो एक दो वर्ड्स बोल देता है, अदरवाइज नहीं बोलता है।
नहीं तो ये ढाई तीन साल के बाद क्यों ऐसा होना शुरू हुआ? कोई अ,
मैम स्क्रीन टाइम बढ़ा।
अच्छा, स्क्रीन टाइम बढ़ गया ना।
Yes ma'am.
ओके। तो स्क्रीन कितना कितना घंटे दिखाते थे मैम?
मैम स्क्रीन टाइम तो काफी देखा है, मतलब four four hours five five hours देखा है।
अच्छा, रेगुलर?
Yes ma'am, regular.
पर आपने दिखाया क्यों मैम इतना ज्यादा?
मैम वही कोविड में लॉकडाउन में सब बिजी थे हम लोग का क्या होम वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, तो सारे इसी चक्कर में देखना हो गया, कभी सोचा नहीं था इस टाइप की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी।
ओ अच्छा, ठीक है। और ये आपका फर्स्ट चाइल्ड है मैम?
Yes ma'am.
अच्छा, और दूसरा दूसरा भी कोई बच्चा है आपका?
नहीं मैम, अभी नहीं, इसी को लेके इतना टेंशन हो गया था इसलिए सेकंड अभी प्लान नहीं किया।
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। फैमिली में ऐसी हिस्ट्री है किसी की?
No ma'am.
कभी ऐसा नहीं हुआ किसी भी किसी जैसे आपके मैटरनल साइड में या इसके पैटर्नल साइड में कुछ ऐसा?
नहीं मैम, मेरे नोन में तो नहीं है ऐसा, कभी देखा नहीं है ऐसा।
ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। अच्छा, इसका पेट वगैरह साफ हो जाता है?
हाँ जी मैम, रेगुलर।
हो जाता है। और रूटीन अभी आप कैसे सेट करते हो फिर इसकी?
हम स्कूल जाता है, प्ले स्कूल जाता है, फिर स्पीच थेरेपी के लिए जाता है और गेम्स वगैरह में।
तो आपको कब लगा ढाई साल में कि ये इसको ऐसे प्रॉब्लम हो रही है?
मैम तीन साल में जब इसका पूरा ही फोकस बंद हो गया, ये बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं करता था, देखता ही नहीं था फेस की तरफ। तो फिर डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने बोला कि एक बार आप ऑटिज्म के उसमें दिखा लीजिए, तो उन्होंने बोला माइल्ड सिम्टम है इसके, पहले से इम्प्रूव हुआ है। जब ये फाइव इयर्स का फोर इयर्स का हुआ, हम लोगों ने फोकस दिया है, स्क्रीन इसका कम किया, बिल्कुल ही बंद कर दिया स्क्रीन।
तो काफी इम्प्रूव अटेंशन आ गया है, बट उतना जितना सिक्स इयर्स के बच्चे का होना चाहिए उतना नहीं है।
अच्छा, उतना नहीं है। ठीक है।
जी जी जी, उतना नहीं है। स्पीच तो मैम है ही नहीं, स्पीच तो ये सोचिए कि एक दो वर्ड से अपने मूड के ऊपर बोलता है।
जब ये ढाई साल का था तब पूरा बोलता था? क्योंकि डेढ़ साल में तकरीबन बच्चे बोलना शुरू हो जाते हैं।
जी मैम, ये बोलता था, ने, मेरे नेम अनु लेके बुलाता था। अनु जैसे घर पे बोलते हैं तो अनु अनु ये भी बोलता था।
नहीं, पर एक बात करनी है ना, जैसे अनु बोलता है वो सिर्फ एक सिंगल वर्ड बोल रहा है, राइट? एक डेढ़ साल का बच्चा कंप्लीट टॉक करता है, मम्मा मेरे को ये चाहिए या मम्मा मेरे को पानी पीना है।
जी जी। मैम कंप्लीट टॉक नहीं नहीं मैम, ऐसा तो नहीं, क्योंकि कभी हम लोगों ने नहीं, वैसा नहीं, वैसा नहीं था मैम।
हाँ, ऐसा नहीं हुआ ना, मतलब उसका शुरू से ही थोड़े थोड़े सिम्टम्स थे, लेकिन वो ढाई साल में एग्रेसिव हो गए जब हम लोगों ने उसको स्क्रीन दिखाई, राइट? ये चीज सोच कह सकते हैं ना हम लोग।
जी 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 जी
हाँ ठीक है। जब ये मतलब छह महीने साल इसके जो माइलस्टोन है सारे कंप्लीट थे?
जी मैम.
अच्छा ठीक है। तो अभी अ, आपकी जो प्रेगनेंसी में कभी कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं हुई थी?
No ma'am.
नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी थी?
Yes yes.
ठीक है, तो नाइन मंथ में आपका कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कोई कुछ ऐसा, कोई स्ट्रेस वगैरह ऐसा?
Yes. No ma'am. No no. Ma'am little bit रहा होगा तो रहा होगा, बट वैसा कुछ था नहीं, मेजर तो कुछ था नहीं ऐसा।
अच्छा, मेजर स्ट्रेस नहीं था।
हम्म हम्म।
अच्छा, तो क्या नाइन मंथ में आप वर्किंग थी?
नहीं मैम, मैंने ये थर्ड मंथ के बाद ही मतलब लीव ले लिया था।
अच्छा, लीव ले लिया था। ठीक है ठीक है।
जी।
ठीक है। और अभी इसका हैबिट फूड पैटर्न वगैरह कैसे है?
मैम नॉर्मल खाना जैसे हम लोग खाते हैं वो खाता है, मीठा स्वीट्स वगैरह मना कर रखा है तो वो बंद है इसका, स्वीट्स वगैरह बिल्कुल देते नहीं है। फ्रूट्स वगैरह ये खाता है।
हाँ, वो ग्लूटेन प्रोडक्ट्स वगैरह मना किए होंगे ना?
जी, पैक्ड फूड बना कर रखे हैं वो सारे वो।
हाँ, पैक्ड फूड ग्लूटेन वगैरह सारा मना किया होगा।
जी, मिल्क वगैरह, जी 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 जी।
अच्छा, और अभी ये अभी यूरिन वगैरह या इसको स्टूल वगैरह पास करना होता है तो ये आपको बताता है कि आप खुद उसको बार बार लेके जाते हैं?
ये मैम हाथ पकड़ के लेके जाता है आपको, हाथ पकड़ के लेके जाएगा। वो अगर वॉशरूम का गेट खुला रहा तो ये अपने आप जाके यूरिन पास कर लेगा, पॉटी कर लेगा।
अच्छा, अपने आप चला जाता है, अपने आप कर लेता है।
जी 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 मैम।
अच्छा ठीक है ठीक है।
इसको अगर भूख लगी है तो ये जाके रोटी निकाल लेगा, प्लेट में प्लेट निकालेगा, उसमें रोटी सब्जी डाल के फिर ला के आपको पकड़ा देगा।
और रात को? अच्छा ठीक है, इतना है उसको समझ है।
जी जी मैम। सिर्फ ये एक्सप्रेस नहीं करता मैम, अंडरस्टैंडिंग है।
ठीक है।
जैसे अगर मैंने बोला ये चीज उठा के ले आओ, एक बार में नहीं सुना, दूसरी बार में उठा के ला के दे देगा।
तो इसने ब्रेस्ट फीड करी है?
हाँ मैम ज्यादा नहीं, वन मंथ किया है।
अच्छा, वन मंथ, ये अपर मिल्क पे था है ना, फॉर्मूला पे।
जी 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 मैम।
हाँ, तो ब्रेस्ट फीड क्यों नहीं आई मैम?
मैम उतना बना नहीं था मिल्क, मतलब उतना हुआ नहीं फीडिंग।
नहीं, वो तो वैसे दो ढाई महीने के बाद ही प्रॉपर आती है ना।
तो हुआ नहीं मैम, पता नहीं हुआ ही नहीं। फिर इसने पीना ही बंद कर दिया।
अच्छा, हुआ ही नहीं।
हाँ, क्योंकि थोड़ा थोड़ा था तो इसने पिया ही नहीं, तो फिर हुआ नहीं।
ओके ओके। अच्छा, ठीक है ठीक है।
हम्म।
ठीक है। अच्छा, और इस अभी पढ़ने के लिए कैसा है ये?
मैम फोकस ही नहीं देता। पहले तो बोलता भी था कि A for apple, B for ball, ये पूरा हम लोग डायग्राम बना देते थे तो ये आइडेंटिफाई कर देता था कि ट्रायंगल, रेक्टेंगल, स्क्वायर, ये सब खुद बोल देता था। बट अब तो बिल्कुल बोलता ही नहीं है तो, और बैठना भी नहीं चाहता कि बैठ जाए। फोकस ही नहीं, एक जगह मन नहीं लगता इसका।
तो थेरेपीज वगैरह आपने कितनी अभी चला रहे हो, अभी कितने देर से चला रहे हो?
मैम काफी टाइम हो गया, मतलब दो तीन साल हो गए।
अच्छा, इसको कॉन्स्टिपेशन तो नहीं रहता?
बीच का, ओटी का। नहीं मैम, नहीं कॉन्स्टिपेशन तो नहीं रहता, रेगुलर पॉटी जाता है ये।
अच्छा ठीक है, इसको दो मिनट लेके आओगे आप?
हम्म जी मैम। श्रेष्ठ देखो।
मैडम ग्रहणी दुष्टि लग रही है, बाहर का दूध पिया है ना, ग्रहणी दुष्टि लग रही है, इसलिए
आ
बेटा टंग दिखाओ, टंग टंग दिखाओ, टंग दिखाओ।
स्रोतोरोध है।
आ आ कर दो। हाँ हाँ।
नहीं, उसको उसको मैम उसको रिस्पॉन्स करना।
टंग बाहर निकालो। हाँ
टंग निकालो बाहर, टंग।
निकालो, टंग दिखाओ, टंग दिखाओ।
टंग दिखाओ। हाँ, गुड गुड।
पूरा दिखाओ, पूरा दिखाओ।
आपका नाम क्या है?
देखो मैम क्या बोल रहे, देखो।
अच्छा, आपका नाम क्या है?
श्रेष्ठ बोलो, श्रेष्ठ। कहाँ जा रहे हो, इधर आओ, कम। बोलो श्रेष्ठ। पी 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 नहीं, श्रेष्ठ। देख। हाँ ठीक। देखो इधर देखो। आ आ।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है।
जी मैम। चलो उधर जाओ।
ठीक है ठीक है सर, मेरी तरफ से तो हो गया। अभी किसी
स्रोतोरोध है पूरा, मनोवह स्रोतस है ना, उसमें कफ का और कफ का आवरण है, इसके वजह से हो नहीं रहा। बच्चे को करना आ रहा है लेकिन वो कर नहीं पा रहा है। इसमें हमें ग्रहणी कला को ठीक करके जो मन पे काम करने वाली मेद्य दवाइयां वो देना होगा, शिरो विरेचन वाले नस्य देने होंगे, फिर अ, संज्ञा स्थापन गण के द्रव्य देने होंगे नस्य में, और कल्याणक घृत वगैरह देना होगा, कल्याणक अवलेह देना होगा।
एक्सप्रेशन नहीं।
कल्याणक अवलेह से वाणी, स्वर, ये सब अच्छा हो जाएगा। और ये मिनिमम चार महीना, मैक्सिमम डेढ़ साल में पूरा ठीक हो जाएगा बच्चा।
लेकिन नाक में तेल डालना पड़ेगा, नस्य डालना पड़ेगा, बस्ती देना पड़ेगा, घी देना पड़ेगा।
सर वो सोते वक्त दे सकते हैं?
कभी भी दीजिए, लेकिन देना तो पड़ेगा। जब तक ब्रेन के सेंटर जागृत नहीं होंगे।
जी जी जी।
एक तो जागृत करना है, और ब्रेन में जो हाइपर एक्टिविटी है, वो एक जगह स्थिर नहीं है, उसमें वायु को शमन करना पड़ेगा।
हम्म। जी।
कफ, कफ और वायु इनको बैलेंस करेंगे, हो जाएगा पूरा ठीक। अच्छा है बच्चा, वो ठीक हो जाएगा। आपको पता नहीं कितना बड़ा साइंटिस्ट बनने वाला है।
<laughs> सर पता नहीं, अभी तो इतना टेंशन रहता है, इसी को देख के एक जगह सुनता ही नहीं है, बैठा रहता है, कभी इतने अच्छे से बिहेव करता है।
आप आप ये मत सोचिए कि आपका बच्चा अ, कुछ प्रॉब्लम है, वो ठीक हो जाएगा। उसका ब्रेन में जैसे नाली में सब ब्लॉकेज होता है, तो नाली का हमने कचरा निकाल दिया तो कैसे पानी बहने लगता है, वैसे ही ब्रेन के जो चैनल्स है वो ब्लॉक्ड है।
जी जी। जी।
तो ब्लॉकेज निकालना है, ब्लॉकेज निकाल दिया और कुछ घी वगैरह दिया, वो ठीक हो जाएगा, पूरा एकदम ठीक हो जाएगा।
ओके।
आप ग्रुप में देखिए, मैंने अ, नस्य का वीडियो भेजा है। अगस्त वाले ग्रुप में देखिए, नस्य का अ, वीडियो भेजा है, बस्ती का सर का, नवीन जोशी सर का।
ओके।
ऐसे आपको करना है और मैं दवाइयाँ भेजूँगा, आप करिए, एकदम ठीक, एकदम बच्चा ठीक हो जाएगा।
जी।
और इसी प्लेटफॉर्म पे, ओपन प्लेटफॉर्म में चैलेंज देता हूँ, आपका बच्चा ठीक होगा।
ठीक है।
इतने सारे डॉक्टर लोग भी हैं, मैं भी हूँ, आप भी हैं, इधर ही ठीक होगा।
Thank you sir. जी सर, जी सर।
आप देखते रहिएगा, सब अच्छा हो जाएगा।
जी सर।
ठीक है। आप ये बताइए, अ, ढाई साल के बाद कुछ बुखार आया था क्या?
Thank you sir. नहीं सर, फीवर वीवर नॉर्मल ना, कोई वैसा नहीं हुआ कि ज्यादा फीवर आया हो।
जब आपका दूध नहीं आ रहा था तो क्यों नहीं आ रहा था? आपको क्या बीमारी था?
कुछ नहीं सर, डॉक्टर ने चेक किया, बोला कुछ नहीं है, नहीं होता, कभी कभी नहीं आता है।
नहीं ऐसे, ऐसे नहीं, मतलब आप काम में बिजी थी या आप बच्चे को टाइम नहीं दे पा रही थी?
नहीं नहीं सर, उस टाइम तो वैसा नहीं था, वर्क तो किया ही नहीं था उस टाइम तो, लीव पे ही थी मैं।
आप दिन में सोती थी?
नहीं सर, रात में ही सोते थे, दिन में तो नहीं सोते थे।
आप खाना बहुत हैवी खाती थी जब बच्चा हुआ था तो?
नहीं सर, बहुत कम, बहुत कम।
और जो हमारे अ, शास्त्रों में बोला है कि अ, ये ठंडे पानी में हाथ नहीं डालना है डिलीवरी के बाद, अ, नंगे पैर नहीं चलना है, ये सब आपने फॉलो किया था? नहीं।
नहीं, वो सब तो नहीं फॉलो किया।
हाँ, मतलब सूती का परिचर्या नहीं हुआ, ये भी है कारण। जैसे वात का प्रकोप हुआ, वात का प्रकोप से रस धातु की भी दुष्टि हुई, रस से स्तन्य नहीं बना, स्तन्य नहीं बना तो ये बच्चे को मदर मिल्क नहीं गया है। जो गाय का दूध पिला रही थी और सप्लीमेंट दे रही थी ना,
जी। जी सर, जी सर।
मिल्क पाउडर दे रही थी कि गाय का दूध दे रही थी, भैंस का दूध क्या दे रही थी?
सर वही मिल्क पाउडर तो नहीं, वो सप्लीमेंट जो डॉक्टर्स देते हैं, बोले कि वही दो।
क्या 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 सप्लीमेंट में क्या?
सर नाम मेरे को अभी तो याद नहीं है, मैं आपको देख के बता सकती हूँ, मेरे पास।
सेरेलेक, सेरेलेक या क्या दे रही थी?
सैरेलेक नहीं सर, नाम उसका कुछ
वही
सप्लीमेंट ही था।
प्रोटीनेक्स दिया था क्या? प्रोटीनेक्स दिया था?
प्रोटीन एक्स जैसा ही था बट नाम कुछ और था, प्रोटीन एक्स जैसा ही था बट नाम कुछ अलग है।
उसमें प्रोटीन ज्यादा था ना।
मैं
हाँ प्रो,
वो तो वन मंथ के बाद अलग, तीन महीने के बाद बदलते चलता है वो, प्रोटीन्स का ही पाउडर रहता है।
जी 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 जी
तो वही सबने
ग्लूकोज।
वैसा ही सप्लीमेंट था।
वही सब कारण है कि ये डेवलपमेंट को डिले किया है, वही कारण है।
ओके।
वो बॉडी को सूट नहीं किया, ब्रेन में वही सब ब्लॉक कर दिया ब्रेन को पूरा। अभी हम वो ब्लॉकेज निकालेंगे, ब्रेन को एक्टिवेट करेंगे, ठीक हो जाएगा बच्चा। और आयुर्वेद ही कर सकता है, एलोपैथी नहीं कर सकता आप। एलोपैथी मैकेनिकली करेगा लेकिन आयुर्वेद तो पूरा करेगा।
जी सर जी सर।
चलिए, आप लोग कुछ बोलना चाहते हैं बोल सकते हैं।
जी सर।
तनिका मैडम आप क्या सोचती हैं, महेंद्र सर क्या सोचते हैं, बोलिए।
सर आपने ट्रीटमेंट तो सारा बता ही दिया, मेरे हिसाब से इसको विद्ध कर्म और और कर दें तो ये ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा अपने को। एक तो अपने जो फ्रंट का होता है माथे पे बोर, एक शंख प्रदेश का दो यदि अपन कर दें तो इसके अच्छा जल्दी फास्ट रिजल्ट मिल जाएगा अपने को। साथ में अपन जो अपन को जो नस्य वगैरह वो सब तो प्रयोग करना ही पड़ेगा, उसके बिना तो फिर संभव ही नहीं है। और गृहिणी पर अपन को काम करना ही है, साथ में इसको बस्ती वगैरह का प्रयोग करना पड़ेगा, उसके हिसाब से आगे की प्रक्रिया बनेगी। और कल्याणक अबले वगैरह मेद वगैरह, क्योंकि इसकी बच्चा बच्चा वगैरह का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी आवाज भी नहीं निकल रही है तो उस, उसकी भी दिक्कत हो सकती है। जैसे अपन किसी चकला वगैरह पे घिसके अपन बंसलोचन और बच्चा को घिसके उसको चटवाते हैं तो उससे भी बच्चे की जो बोलने की प्रक्रिया है वो जल्दी फास्ट चालू हो जाती है सब।
हाँ शशि मैम आप कुछ बताइए, महेंद्र सर आप कुछ बताइए, अ, अभय सर कुछ बताइए। बोलिए ना, आप लोग शांत क्यों हो गए? मुझे कॉल आ गया था। वर्षा मैडम आप कुछ बताइए, इनके केस में क्या करना चाहिए? वीना मैम कुछ आप लोग के दिमाग में क्या आ रहा है, कुछ बोलिए आप लोग। गणेश भोसले सर कुछ बोलिए आप, अभय सर कुछ बोलिए, शशि मैम कुछ बोलिए।
स्वर्ण प्राशन भी चालू करना चाहिए इसको कंटिन्यू,
हाँ, स्त्रोतो ने संप्राप्ति है, वो जो खिलाया गया मैम, जब आपका दूध नहीं आया तो जो खिलाया गया
क्योंकि वो भी।
जी सर।
उसके वजह से सब हो गया है। क्योंकि आप जब प्रेग्नेंट थी तो जब सोनोग्राफी करते थे तो कुछ एबनॉर्मलिटी दिख रहा था क्या उस टाइम? ब्रेन डेवलपमेंट में कुछ भी नहीं था ना?
नो सर। नो नो ऐसा कुछ नहीं, नहीं नहीं कुछ भी नहीं था।
बच्चा रोया था ना?
फाइव मिनट्स बाद रोया था वो।
हाँ लेकिन रोया था ना?
जी हाँ।
हाँ, और बाकी उसके रिफ्लेक्सेस अच्छे थे ना, मतलब वो हंसता था वो?
जी। हाँ हाँ।
हाँ तो ठीक है ना, ठीक है ना। वो पूरा वही है कि आपने जो चीज खिलाया है ना, आपका दूध ना आने की वजह से जो खिलाया गया है उसका बॉडी में साइड इफेक्ट हुआ है।
ओके।
हाँ, तो ये बच्चा ठीक हो सकता है और ये ऑटिज्म में नहीं आएगा आयुर्वेद के हिसाब से। वो रास्ता हम खोल देंगे, सब चीज अच्छा हो जाएगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, ठीक हो जाएगा पूरा, बॉडी खुद ही रिकवर कर देगी।
Okay sir.
हाँ, तो अ, बाकी लोगों को मैं ये बताता हूँ कि अ, भैषज्य रत्नावली का मस्तिष्क रोगाधिकार देखिए, वहाँ पे त्रिवित लेहम से शुरू करेंगे। तो अ, और स्मृति सागर रस, पंचामृत लौह गुग्गुल, फिर बृहत्वा चिंतामणि, और जो मन पे काम मानस मित्र गुटिका, ब्राह्मी वटी, ब्राह्मी घृत, ये सब देंगे ना, महाकल्याण घृत, महाभैषज्य घृत, महापंचगव्य घृत, ये सब जब दवाइयां इंटरनली दिया जाएगा, बस्ती नस से दिया जाएगा, तो आप देखेंगे एक एक महीने में बच्चे का इंप्रूवमेंट। बच्चा बोलेगा, हाइपर एक्टिविटी कम होगा, बच्चा शांत होगा, उसका लर्निंग, कॉग्निटिव फंक्शन सब अच्छा होगा। ऐसे बच्चे मैंने ठीक किए हैं क्योंकि मेरा एमडी पीएचडी मानस रोगों में हुआ है, ऑटिज्म के भी बच्चे मैंने ठीक किए हैं। तो ये हो जाएगा, ये ठीक होने वाला बच्चा है, हो जाएगा पूरा। ठीक है। वीना मैम कुछ बोलना चाह रही हैं, बोलिए मैम।
वो <clears throat> अश्वत्थ पत्र पर तू घी लगा के उसके ऊपर भात गरम गरम राइस उसके ऊपर रख के उस पर दूसरा पान अम, रख के वो वो भी चलेगा ना उनको?
हाँ हाँ हाँ, क्योंकि वो मेधा की अग्नि को बढ़ाता है।
<clears throat> हाँ, मेधा के अग्नि को बढ़ाता है।
हाँ बराबर, हो जाएगा भाई, बच्चा हो जाएगा। कुछ मर्म पॉइंट है, और जहाँ पे हम चोटी रखते हैं, जैसे पंडित लोग रखते हैं ना, शिखा रखते हैं, वहां पे जलौका उच्चारण करना है।
जी सर, यहाँ पे है।
हाँ, वहां पे जोक लगाना है, लीच थेरेपी वहां पे, और ब्रह्मरंध्र में, शिवरंध्र और ब्रह्मरंध्र में लीच थेरेपी करना है, वहां से अशुद्ध रक्त निकालेंगे तो और जल्दी फायदा होगा।
हाँ। Okay.
हाँ ठीक है। और शशि मैम आप मर्म पॉइंट कुछ बताना चाहेंगी? शशि मैम तो भगवान के मंदिर में है। ठीक है मैम, आप थोड़ा मुझे रिपोर्ट्स भेजिए और क्या क्या खिलाया पिलाया था वो डिटेल भेजिए, फिर मैं बताता हूँ।
Okay sir.
ठीक है, आप प्रण लीजिए कि आपके बच्चे को वो जो ऑक्यूपेशनल थेरेपी थी, स्पीच थेरेपी करा रहे हैं, जो जबरदस्ती सब कराया जा रहा है, हम इंटरनली दवाइयां डाल डाल के उसको ठीक करेंगे, बच्चा खुद ठीक हो जाएगा।
Thank you sir. जी सर। Right sir. जी sir.
ठीक है, thank you ma'am.
Thank you sir.
Shweta ma'am आप कुछ बोलना चाहती हैं? वर्षा कौशिक मैम, हरिहर सर कुछ बोलना चाहते हैं?
कुछ बोलना है बोल सकते हैं आप लोग। प्रीति मैडम कुछ बोलना चाहती हैं बोल सकती हैं। Doctor Pradeep Kumar ji, doctor Mahajan sir, कोई केस डिस्कस करना चाहते हैं? Doctor Prem Narayan ji, doctor Sanjeevani Shinde Yadav madam, आप अपने बारे में बता सकती हैं? आप कौन है? संजीवनी मैडम कौन है? नहीं बोल रहे, पता नहीं क्या हो गया। गौतम सर, अभय सर, कुछ आप लोग नहीं बोलना चाहते हैं तो मैं सेशन बंद करता हूँ। आप लोग जन्माष्टमी का त्योहार मनाइए। अब हम कल मिलेंगे। थैंक यू, प्रणाम, गुड नाइट, शुभ रात्रि।